सभी का TEAM IAS यूट्यूब चैनल पे नमस्कार। उम्मीद करते हैं कि आने वाली परीक्षाओं की तैयारी आपकी बहुत शानदार चल रही होगी। As we have discussed earlier कि आने वाले महीनों में बहुत सारे prelims exam are lined up. You must be knowing, और आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने यूपी में आरओ और एआरओ का फॉर्म भरा होगा। आपको यह भी जानकारी होगी कि यूपी में आरओ एआरओ का जो फॉर्म है लगभग तेरह लाख फॉर्म भरे गए हैं, जिसमें से बिहार के बहुत सारे स्टूडेंट ने फॉर्म भरा होगा। और इसमें जीएस जो है आपका डिसाइसिव रोल प्ले करेगा। अगर आपको जीएस में अच्छे नंबर आते हैं तो सिलेक्शन आपका श्योरिटी बढ़ जाएगी। आरओ एआरओ का एग्जाम जो है ये नेक्स्ट ईयर फरवरी में होने वाला है, most likely second week of February में होने वाला है। उसके अलावा Uttar Pradesh UPPCS civil service का जो एग्जाम होता है, अपर सबॉर्डिनेट सर्विस का exam, that is to be held in March. और बहुत सारे स्टूडेंट्स आप लोगों में से फॉर्म आप लोगों ने भरा होगा, तो यह मार्च में एग्ज़ाम है। और उसके बाद आप जानते हैं कि यूपीएससी जो अल्टीमेट एग्ज़ाम है वो, और 70th BPSC. Now do understand कि ये सारे एग्ज़ाम में एक जो कॉमन फैक्टर है दैट इज जीएस पेपर। और जीएस पेपर अगर आपको अच्छा रहता है तो जिन लोगों ने आरओ एआरओ का फॉर्म भरा है उनका परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा, प्रदेश पीसीएस का फॉर्म भरा है वहाँ पे परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा, और यूपीएससी और bpsc में भी आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा। हमारे चैनल की तरफ से, TEAM IAS यूट्यूब चैनल की तरफ से अब लगातार आपके लिए prelims के लिए वीडियोस आएंगे, ऐसे वीडियोस आएंगे जो एग्जाम ओरिएंटेड हों। I must add here exam oriented in the sense कि ऐसे वीडियोस जहां से क्वेश्चन आएंगे, we will select those topics and areas from where questions are being asked. और उसी श्रृंखला को ध्यान में रखते हुए हर सब्जेक्ट से हम लोग वीडियोस लाएंगे जो कि आपके एग्जाम की तैयारी के लिए शानदार रहेगा। इस वीडियो में बने रहिएगा, क्योंकि हम लोग आज के वीडियो में बहुत ही इंटरेस्टिंग एरिया के बारे में बात करेंगे जहां से रिपीटेडली क्वेश्चंस आते हैं। उससे पहले कि हम लोग मेन कंटेंट को शुरू करें, अगर आपको हमारा वीडियो, हमारा चैनल अच्छा लगता है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। Let's start with the video. As you all must be knowing कि medieval india में बहुत सारे फॉरेन invaders आए थे और इंडिया उस वक्त बहुत ही रिच एरिया था, रिच रीजन था। इसीलिए आप देखेंगे कि मेडिवल टाइम में जो फॉरेन invaders जो भी थे, जो भारत से बाहर थे, उनका ध्यान भारत पर गया और उन्हें लगा कि अगर भारत में जाया जाए तो बहुत सारा वहाँ से धन की प्राप्ति उन्हें हो सकती है। और मेडिवल समय में पॉलिटिकल सिचुएशन भी था जो बहुत ही बहुत ही अनस्टेबल था। अगर आप देखिए खास करके अर्ली मेडिवल पीरियड अगर आप लीजिए तो 750 से लगभग 1200 एडी का जो पीरियड था यह बहुत ही अनस्टेबल था और यह वह पीरियड था जब फॉरेन invaders लगातार भारत पर हमला कर रहे थे और उन्होंने हमला भी किया। और एंटायर मेडिवल पीरियड में आप देखिए, डिस्पाइट द फैक्ट कि दिल्ली सल्तनत के समय में स्टेबल रूल हुआ और large period of time, during the Mughal period you will find that towards the close of the Mughal period we find invaders coming to India and they looted and plundered India. आइए हम लोग इसमें जो prelims से जुड़े जो facts हैं जो आपके एग्जाम के लिए ज़रूरी हैं उस पर बात करते हैं। सबसे पहले आपको कॉन्सेप्ट को समझ लेना है कि फॉरेन invaders जो भारत में आए तो उनका रूट क्या था। इससे आपको याद करने में आसानी होगी, एग्जाम में आपके लिए इजी रहेगा। You understand कि ये वाला जो पोर्शन आप देख रहे हो, this was the portion जो हिंदुकुश का एरिया आपको है। सो अफगानिस्तान का एरिया हो गया, अफगानिस्तान का एरिया आज के संदर्भ में पाकिस्तान का एरिया है वह, और सेंट्रल एशिया का रीजन जो आप देख रहे हो यह यह जो था मेन पोर्शन था भारत में invaders के आने का। और इसके पीछे कारण यह था कि यहाँ पर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हमेशा बनी रहती थी। जो भी रूलर्स यहाँ रहते थे वह आपस में फाइटिंग करते थे या बहुत ही वीक थे। इसी कारण से यह जो पोर्शन है बेसिकली आप कहिए this was the gateway for the invaders to come and attack India. और सेंट्रल एशिया से this was the portion through which invaders kept on invading India and they made a route to India via these portions. आइए हम लोग एक एक करके देखते हैं। तो सबसे पहले आप देखिए कि अर्ली मेडिवल पीरियड में रफली you might say कि अरब कंक्वेस्ट सबसे पहले हुआ है और यहाँ पर Muhammad bin Qasim was the first invader who came to India और 712 एडी में इसने सिंध का जो पोर्शन है वहां पर अटैक किया। और सिंध का जो रूलर था उस वक्त, he was Dahil. Dahil was the ruler of Sindh. यह क्वेश्चन पूछा हुआ है कई बार स्टेट पीसीएस में पूछा गया है। And the ruler of Sindh that is Dahil, he died fighting. और मोहम्मद बिन कासिम से एक सवाल आया है कई बार स्टेट पीसीएस में कि Muhammad bin Qasim was the first in India to impose jizya tax. Please understand that the jizya tax was a property tax. और आने वाले सालों में कई सारे रूलर्स, खास करके आपको देखिएगा दिल्ली सल्तनत के समय में और मुगल एम्पायर के समय में जजिया टैक्स को लगाया गया कई बार। तो इसकी शुरुआत जो हुई वह मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा हुई and that was first imposed in Sindh. So this was the first instance of foreign invasion. Then you find you have Mahmud Ghazni. Mahmud Ghazni का अटैक जो था भारत में सन 1000 एडी से लेकर 1027 एडी तक लगातार 17 बार इसने अटैक किया था। यह क्वेश्चन पूछा गया है स्टेट पीसीएस में, आपको याद रखना है। और याद रखिए कि जो महमूद गजनी ने जब अटैक किया था तो काबुल का जो एरिया था यानी कि आज का अफगानिस्तान और वेस्टर्न पंजाब यानी आज का पाकिस्तान का एरिया जो था, वहां पर हिंदूशाही डायनेस्टी रूल करती थी and which was very weak to repulse the attack of Mahmud Ghazni.
और महमूद गजनी से जुड़ा एक और फैक्ट याद रखिएगा कि उसने फिरदौसी को पैट्रोनाइज किया था, यानी कि उसके कोर्ट में this was the writer whose name was Firdausi, और जिसने कि एक किताब लिखी थी शाहनामा। यह क्वेश्चन भी पूछा हुआ है, this is a previous year question. Do understand कि महमूद गजनी जो था ही वॉज एन इन्वेडर, वह भारत में आया और उसका जो मेन पर्पस था that was to plunder, to plunder and लूट। बहुत सारा धन भारत से वह, अ, ले गया, लूट के ले गया और बहुत सारे लोगों की हत्याएँ भी उसने की थी मोहम्मद गोरी। और यह यू अंडरस्टैंड दैट इज, uh, सबसे पहला जो अटैक हुआ था that was in Multan, that was the first attack been done. और इसमें जो जहाँ से क्वेश्चन अक्सर आता है कि 1191 में, in the year 1191, that was the eighth attack of Muhammad Ghori. और उसमें देखिए there was battle of Tarain, इसमें पृथ्वीराज चौहान ही डिफीटेड, uh, मोहम्मद गोरी। लेकिन आप देखिए जो नाइन्थ अटैक हुआ था, फिर से अटैक किया मोहम्मद गोरी ने, and that was in the year 1192। और this was the second battle of Tarain, जिसमें कि you have the Prithviraj third, he was, he was Prithviraj third Chauhan, he was finally defeated and killed. में शासन स्थापित करने का रास्ता जो है ये क्लियर हुआ। और मोहम्मद गोरी के अटैक के बाद ही आप देखिए कि दिल्ली सल्तनत was finally established, and that was, you understand, uh, that was in 1206 AD. That was by Qutbuddin Aibak, who was one of the, uh, slaves of Muhammad Ghori. Moving forward, आप देखिए कि मंगोल का इन्वेशन हुआ है, और जो मंगोल का इन्वेशन भी ड्यूरिंग द मेडिवल टाइम देखिए तो सबसे पहले इल्तुतमिश के समय में हुआ है, who was, uh, the Delhi Sultanate ruler, और यह 1221 एडी में मंगोल का इन्वेशन हुआ during the time of Iltutmish. और Changez Khan was the invader. और देखिए कि मंगोल का जो इन्वेशन हुआ है सबसे ज़्यादा अलाउद्दीन खलजी के समय में हुआ था। और लास्ट अटैक जो हुआ था मंगोल्स का that was in the year 1328 1329 during the time of Muhammad bin Tughlaq. यह क्वेश्चन भी पूछा गया है, स्टेट पीसीएस में इस तरह के सवाल अक्सर पूछे जाते हैं और यहाँ पर आपको इन कॉन्सेप्ट्स को क्लियर रखना है, फैक्ट्स को क्लियर रखना है। Then you find again a very important attack, very decisive, that was by Timur, and that was in the year 1398। और उस वक्त जो दिल्ली सल्तनत पे जो थ्रोन पर था, he was Nasiruddin Mahmud Tughlaq, he was the ruler. And please understand कि तैमूर जब इसने अटैक किया तो दिल्ली वाज मैसाकर्ड, यानी कि लूट और प्लंडर के अलावा उसने कई लोगों की हत्या की। So Delhi was at the forefront of invasion, attack and murder and loot by Timur during the time of Nasiruddin Mahmud Tughlaq. Moving forward, आप देखिए कि नादिर शाह का अटैक हुआ है, was the rule of, of Persia. और इसमें जो एक बैटल जहां से अक्सर सवाल आया है that is battle of Karnal, and battle of Karnal took place in the year 1739। और उस वक्त जो रूलर था the Mughal emperor, he was Muhammad Shah, who was also known as Rangila. यह सवाल भी कई बार पूछा गया है, आपको ध्यान में रखना है। एंड डू अंडरस्टैंड कि एक सवाल और पूछा जाता है कि कौन सा ऐसा इन्वेडर था जो कि कोहिनूर हीरा जो था, कोहिनूर डायमंड अपने साथ ले गया और उसके अलावा जो पीकॉक का थ्रोन था उसको भी अपने साथ ले गया। यानी कि नादिर शाह आया, उसने लूट और प्लंडर किया, जो इंडिया के रूलर्स थे, कॉन्टेम्प्ररी जो रूलर्स थे उनको हराया और साथ में यू अंडरस्टैंड कोहिनूर डायमंड अपने साथ ले गया और जो पीकॉक थ्रोन था वो भी अपने साथ वो ले गया। And then you find Ahmad Shah Abdali, he was a very powerful invader you might say. और जब नादिर शाह जो कि अफगानिस्तान के थ्रोन पर था, जब उसका डिपार्चर हो गया, व्हेन ही पास्ड अवे, तो Ahmad Shah Abdali was the successor to Nadir Shah. और पहला इन्वेशन जो अहमद शाह अब्दाली का हुआ था that was in the year 1748। और यह क्वेश्चन भी पूछा गया है कि who was the Mughal emperor at that particular point of time, so that was Muhammad Shah. एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जहां से कई बार सवाल आया है कि 1761 का जो अहमद शाह अब्दाली का अटैक था that was third battle of Panipat. और जो थर्ड बैटल ऑफ पानीपत है, यू मस्ट बी नोइंग कि Marathas were defeated, the Marathas received crushing defeat in the third battle of Panipat. और कहा जाता है कि थर्ड बैटल ऑफ पानीपत में अगर मराठास का डिफीट नहीं होता तो शायद मॉडर्न इंडिया की जो हिस्ट्री है उसका डायरेक्शन कुछ और होता। लेकिन मराठास के डिफीट से यह क्लियर हो गया कि who will not rule India. So that was will not rule India, that is the Marathas, and who will ultimately rule India, that is East India Company, that is the Britishers. तो अहमद शाह अब्दाली का जो 1761 का जो अटैक था that was very decisive because that demolished a very powerful uh, force uh, which uh, was trying to establish an all India empire at that particular point of time, and that was the Marathas were defeated. And that paved way for the emergence of East India Company as the ultimate power all over India. उम्मीद करते हैं कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको हमारा वीडियो, हमारा चैनल अच्छा लगता है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। We shall meet shortly. Until then, goodbye.